बच्चों, मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूँ related to bank reconciliation statement. देखिए क्वेश्चन बच्चों इस तरह से है, आपको जो है बैलेंस एज पर पासबुक दे रखा है ट्वेंटी थाउजेंड और ये कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं जिनकी वजह से कैश बुक और पासबुक बैलेंस मैच नहीं कर रहे। देखिए पहला पॉइंट है, payment of rupees five fifty was recorded twice in the passbook, यानी फाइव फिफ्टी का जो पेमेंट किया गया था पासबुक ने दो बार रिकॉर्ड कर लिया। तो <clears throat> इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाएगा ये समझिएगा बच्चों। इस पैसे को जो है पासबुक ने दो बार माइनस किया है, यानी पासबुक ने ग्यारह सौ रुपये माइनस कर दिए, मगर कैश बुक ने तो सिर्फ पाँच सौ पचास ही माइनस किए होंगे। तो ऐसे में पासबुक को कैश बुक के पास आना है तो पासबुक को वापस फाइव फिफ्टी ऐड करने पड़ेंगे ताकि वो कैश बुक के पास बराबर आ सके। ठीक है बच्चों, पासबुक की विड्रॉल कॉलम जो है, सेकंड पॉइंट जो है वो अंडर कास्ट है बाय रुपीज़ टू हंड्रेड। देखिए अगर विड्रॉल कॉलम कम है तो इसका जो है बैलेंस पर हमेशा एडवर्स इफेक्ट पड़ता है विड्रॉल कॉलम से। अगर विड्रॉल कॉलम कम है तो पासबुक का बैलेंस ज़्यादा होगा, विड्रॉल कॉलम का अंडर कास्ट की जगह ओवर कास्ट होता तो पासबुक का बैलेंस कम होता। तो फिलहाल विड्रॉल कॉलम पासबुक का अंडर कास्ट है, तो एज ए रिजल्ट पासबुक का बैलेंस दो सौ रुपये ज़्यादा है कैश बुक से, और इसको कैश बुक के पास जाना है तो इसे माइनस दो सौ करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, थर्ड पॉइंट देखिए, a cheque of rupees two hundred has been debited in the cash book but not sent to the bank. As a result of this transaction cash book का बैलेंस जो है दो सौ रुपये ज़्यादा होगा पासबुक से, और पासबुक को कैश बुक के पास आना है तो पासबुक को वापस दो सौ प्लस करने पड़ेंगे। ठीक है बच्चों, फोर्थ पॉइंट की बात करते हैं बच्चों। फोर्थ पॉइंट में कहा गया है a cheque of rupees three hundred debited in the passbook but omitted to be recorded in the cash book. अगर पासबुक ने इस तीन सौ रुपये को कम कर दिया है मगर कैश बुक रिकॉर्ड नहीं हुआ है, तो इसका मतलब पासबुक का बैलेंस कैश बुक के बैलेंस से तीन सौ रुपये कम है, तो इसको फिर वापस तीन सौ ऐड करना पड़ेगा। और डेबिट इन द पासबुक का मतलब पासबुक में कम हो गए हैं, बिकॉज पासबुक में डेबिट का मतलब डिक्रीज होता है, दैट्स वाई. तो पासबुक ने तो तीन सौ कम कर दिए हैं मगर कैश बुक ने तीन सौ नहीं कम करे हैं क्योंकि उसमें रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया। तो as a result cash book का बैलेंस पासबुक के बैलेंस से तीन सौ रुपये ज़्यादा होगा, और पासबुक को अगर कैश बुक के पास आना है तो उसको वापस तीन सौ रुपये प्लस करने पड़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो पहला पॉइंट जो था वो मैं दोबारा डिस्कस करता हूँ इन चारों पॉइंट्स को बच्चों आपके साथ। पहले पॉइंट में कहा गया कि पेमेंट जो है पासबुक ने दो बार कर दिया फाइव फिफ्टी का, तो पासबुक ने ग्यारह सौ पेमेंट कर दिया मगर कैश बुक ने तो पाँच सौ पचास पेमेंट किया होगा, तो यानी पासबुक का बैलेंस कैश बुक से पाँच सौ पचास नीचे आ जाएगा। ठीक है, तो पासबुक को वापस कैश बुक के जाना है तो पाँच सौ पचास प्लस करना पड़ेगा।
पासबुक की विड्रॉल कॉलम अंडरकास्ट है। विड्रॉल कॉलम मतलब पेमेंट साइड पासबुक की अंडरकास्ट है। तो पेमेंट साइड से हमेशा एडवर्स रिलेशन होता है, इन्वर्स रिलेशनशिप होता है पासबुक के बैलेंस का। तो पेमेंट साइड अगर कम है तो इसका मतलब पासबुक का बैलेंस ज़्यादा होगा। दो सौ रुपये किससे? कैश बुक से। अब पासबुक को कैश बुक के पास आना है तो माइनस दो सौ करना पड़ेगा। तीसरे पॉइंट में कहा गया कि एक चेक जो आप कैश बुक में लिख चुके हैं दो सौ रुपये का, मगर बैंक में नहीं भेजा, तो कैश बुक तो बढ़ी हुई है, ठीक है बच्चों, मगर पासबुक नहीं बढ़ी हुई। अब पासबुक को कैश बुक के पास आना है तो उसे भी दो सौ रुपये ऐड करने पड़ेंगे। और चौथे पॉइंट में ये कहा गया था कि तीन सौ रुपये पासबुक ने तो कम कर दिए हैं इस चेक से, मगर ये चेक जो है कैश बुक में रिकॉर्ड ही नहीं हुआ है, तो वापस इसको पासबुक को बढ़ाना पड़ेगा कैश बुक के बराबर आने के लिए। आ, एक पॉइंट और भी है बच्चों, फिफ्थ पॉइंट। इसमें कहा गया कि cheque of rupees five hundred sent for collection was dishonoured by the bank. तो जब आप चेक कलेक्शन के लिए भेजते हैं तो कैश बुक को अपने बढ़ा देते हैं, ठीक है, मगर पासबुक ने नहीं बढ़ाया क्योंकि उसने उस चेक को डिसऑनर कर दिया। तो as a result cash book का बैलेंस पासबुक के बैलेंस से पाँच सौ रुपये ज़्यादा है, और पासबुक को कैश बुक के पास आना है तो फिर उसको फिर से पाँच सौ रुपये प्लस करने पड़ेंगे।